चलिए नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। मैंने आपसे प्रीवियस वीडियो में बताया था कि मैं एक वीडियो बना दूंगी शॉर्ट में, जिससे आपको इजारेदारी, परमानेंट, Ryotwari और Mahalwari System में कॉमन डिफरेंस, मतलब शॉर्ट में क्रक्स ऑफ द स्टोरी पता लग जाए। तो चलिए देखते हैं। Izaredari System 1772 में आया था, Permanent Settlement 1793 में, फिर Ryotwari, फिर Mahalwari। तो ये Izaredari System जो है वो वॉरेन हेस्टिंग ने इंट्रोड्यूस किया था। Permanent Settlement जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था। और ये Ryotwari System Alexander, captain Alexander ने इंट्रोड्यूस किया था, अलेक्जेंडर रीड। और उसको एक्सटेंड किसने किया था? थॉमस मुनरो ने 1820 में। और ये Mahalwari System इंट्रोड्यूस किया था होल्ट मैकेंजी ने और 1822 में। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Izaredari System में क्या होता था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है कलेक्ट करती थी टैक्स और एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ रेवेन्यू जो है मुगल एम्पायर को दे देती थी। इसका चार्ट ये था, पीजेंट से कलेक्ट करते थे ज़मींदार, ज़मींदार से कलेक्ट करती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उसके बाद वो मुगल एम्पायर को एक फिक्स्ड रेवेन्यू अमाउंट दे देती थी। उसके बाद Permanent Settlement में ज़मीन क्या चार्ट था? Permanent Settlement में ये चार्ट था कि पीजेंट से कलेक्ट करते थे टैक्स ज़मींदार, और ज़मींदार एक फिक्स्ड अमाउंट देते थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। Ryotwari में ये था कि Ryotwari में ये था कि कल्टीवेटर्स से डायरेक्ट टैक्स लेती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और Mahalwari System में क्या था कि विलेज हेडमैन जो थे वो टैक्स कलेक्ट करते थे सारे पीजेंट्स एक साथ, और फिर वो कलेक्ट करके देते थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। फिर इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या था? Izaredari System में टेनेंट जो थे, सॉरी कल्टीवेटर्स जो थे भाई अपने वो ओनर थे लैंड के। उसके बाद Permanent Settlement में क्या था? ज़मींदार को टेन ओनर बना दिया था लैंड का। उसके बाद फिर Ryotwari System में क्या था? Ryotwari में भी कल्टीवेटर्स थे ओनर लैंड के। और Mahalwari System में क्या था? कल्टीवेटर्स ही थे ओनर लैंड के अपने। उसके बाद लैंड रेवेन्यू यहाँ पे कैसे होता था? लैंड रेवेन्यू यहाँ पे होता था Izaredari System में असेसमेंट किया जाता था लैंड का, और उसके बाद टैक्स फिक्स करके एनुअली दिया जाता था। उसके बाद ये Permanent Settlement में क्या था, एक फिक्स्ड अमाउंट तय था कि इतना देना है और ये फाइव ईयर और पहले फाइव ईयर प्लान था, उसके बाद एनुअल में डिसाइड हो गया। फिर लैंड असेसमेंट फिर Ryotwari में क्या था, इसमें भी लैंड असेसमेंट किया जाता था और उसके अकॉर्डिंग टैक्स कलेक्ट किया जाता था एनुअली। और Mahalwari में भी यही था, लैंड असेसमेंट किया जाता था और उसके बाद टैक्स कलेक्ट किया जाता था एनुअली। फिर फेलर का क्या क्या रीज़न था Izaredari System में? फेलर था का रीज़न था इसमें जो हाई टैक्स कलेक्ट करने लगे थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी वजह से फेल हो गया था ये Izaredari System। और करप्ट ऑफिसर्स थे इनके, क्योंकि ऑफिसर्स खुद ही इतना पैसा रख लेते थे और कंपनी को कुछ भी नहीं देते थे। ज़मीन इसमें क्या था Permanent Settlement में, Permanent Settlement में कि था सरप्लस देना, ज़मींदार को इन्वेस्ट करना होता था एग्रीकल्चर के लिए ताकि अच्छी खेती बाड़ी हो जाए नेक्स्ट ईयर, मगर ज़मींदार नहीं इन्वेस्ट करते थे, इसकी वजह से ये फेल हुआ था। और ज़मींदार अपने विलेजेस में, जिस विलेज का उनको टैक्स कलेक्ट करने को दिया गया था उस विलेज ही में नहीं रहते थे। और यहाँ पे भी ब्रिटिश ऑफिसर्स जो थे वो करप्ट थे, जिसकी वजह से फेल हो गया था Permanent Settlement. फिर Ryotwari System, Ryotwari System में क्या था, इसमें भी high land revenue tax collection था, बहुत ज़्यादा high high land revenue tax लेती थी भाई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इसकी वजह से ये फेल हो गया। और असेसमेंट जो किया जाता था वो रॉन्ग असेसमेंट होता था लैंड का। ये और Mahalwari System में क्या था, इसमें भी high land revenue tax collection होता था और wrong assessment of land, mainly यही रीजंस थे इसके कॉमन पॉइंट। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you so much.